हेलो दोस्तों, यदि आप शहरी क्षेत्र में रहते हैं तो आपके पास अपनी प्रॉपर्टी आईडी ज़रूर होगी। अगर आपकी प्रॉपर्टी आईडी रिकॉर्ड में कोई गलती हो गई है, चाहे आपका नाम गलत हो गया है, उसमें पिता का नाम गलत हो सकता है, या फिर एड्रेस गलत फिल हो रखा है, या फिर हमारे प्लॉट का साइज़ गलत हो गया है, या कोई अन्य प्रकार की गलती भी हो सकती है। इन प्रकार की गलती को हम कैसे ऑनलाइन ठीक करेंगे दोस्तों, ऑनलाइन ऑब्जेक्शन कैसे लगाएंगे, स्टेप बाय स्टेप आपको ऑनलाइन अप्लाई करके दिखाने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि, स्वागत है आपका अपने चैनल rajound tech में। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि इसी प्रकार की अपडेट मैं आप तक लेकर आता रहता हूं। तो सबसे पहले इस वेबसाइट पे विजिट करना है दोस्तों, और यहाँ पे देखिए P M S Haryana dot com ये वेबसाइट है। इस वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, वहाँ से डायरेक्ट आप इस साइट पे विजिट कर सकते हैं। तो सबसे पहले लेफ्ट साइड में आएंगे, लेफ्ट साइड में सबसे पहले हमें क्या करना है, अपनी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेनी है यहाँ से। उसके बाद अपना गांव किस नगर पालिका के अंडर आता है, अपने गांव का नाम यहाँ से चूज़ कर लेना है। उसके बाद यहाँ से प्रॉपर्टी आईडी यहाँ से सर्च कर सकते हैं, लैंडमार्क से, नाम से, मोबाइल नंबर से, या फिर कॉलोनी से, या प्रॉपर्टी आईडी है तो उससे। और एडवांस सर्च में हम father name, property name, house number, old property ID यहाँ से भी सर्च कर सकते हैं। तो मेरे पास प्रॉपर्टी आईडी है तो मैं यहाँ पे प्रॉपर्टी आईडी एंटर कर देता हूँ। प्रॉपर्टी आईडी एंटर करने के बाद व्यू लिस्टिंग वाला ऑप्शन है, यहाँ पे हमें क्लिक कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे, उसके बाद हमारे सामने डिटेल ओपन हो जाएंगी। यहाँ पे किस नाम से जो प्लॉट है वो नाम आ जाएगा मालिक का, एड्रेस से हो जाएगा, और यहाँ पे प्रॉपर्टी का टाइप रेजिडेंशियल है, कमर्शियल है, और यहाँ पे प्लॉट का एरिया। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जो अगर प्लॉट का एरिया भी गलत हो रखा है वो भी कैसे ठीक करेंगे, ठीक है। उसके बाद हमें व्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने न्यू विंडो ओपन हो जाएगी। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारे सामने मैप्स पे शो हो जाएगा, और यहाँ पे हमारा जो प्लॉट है वो भी यहाँ पे शो हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं तो, और नीचे करेंगे तो यहाँ पे हमारा नेम यानी कि जो प्लॉट है जिनके नाम से, वो यहाँ पे पूरी पूरी डिटेल है वो आप देख सकते हैं कि हमारे प्लॉट के साइज़ में या फिर नेम में किस प्रकार की गलती है वो यहाँ से हम देख सकते हैं। चाहे हमारे प्लॉट की लंबाई चौड़ाई में गलती हो, ठीक है, वो सारे के सारे डिटेल कैसे ठीक करेंगे अब आगे जानेंगे। ठीक है, यहाँ से सारे डिटेल चेक करने के बाद स्क्रॉल अप करेंगे दोस्तों, थोड़ा सा ऊपर आ जाते हैं वापसी। यहाँ पे देखिए व्यू फुल इंफॉर्मेशन वाला ऑप्शन आपको शो हो रहा है। यहाँ पे राइट साइड में व्यू फुल इंफॉर्मेशन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों, हमारे पास मोबाइल नंबर एंटर करने का ऑप्शन शो हो जाता है। यहाँ पे हम रजिस्टर कर लेंगे, मोबाइल नंबर एंटर करेंगे और सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब हमें यहाँ पे अपना ओटीपी जो प्राप्त हुआ मोबाइल पे वो ओटीपी एंटर कर देना है और फिर कंटिन्यू। कंटिन्यू करने के बाद हमें अपना नेम है वो फिल कर लेना है। अब यहाँ पे फर्स्ट नेम टाइप करेंगे, उसके बाद लास्ट नेम। चलिए मैं यहाँ पे नेम टाइप कर देता हूँ। नेम टाइप करने के बाद यहाँ पे हम रजिस्टर हो जाते हैं दोस्तों। यहाँ पे रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। रजिस्टर करते ही हम यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे राइट साइड में सबसे ऊपर जहाँ पे लॉगिन वाला ऑप्शन है, यहाँ पे हमारा नेम आ जाएगा। यहाँ पे देखिए राइट साइड में यहाँ पे नेम शो हो जाएगा। अब यहाँ पे व्यू फुल इंफॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे दोबारा से, और यहाँ पे देखिए you can only view full information of three property, are you sure, यानी कि हम एक टाइम में तीन प्रॉपर्टी आईडी व्यू करके देख सकते हैं। व्यू करेंगे, उसके बाद यहाँ पे प्रोसेस हो रही है। उसके बाद यहाँ पे रेज ऑब्जेक्शन वाला ऑप्शन शो हो जाएगा यहाँ पे, तो हमें रेज ऑब्जेक्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का पेज खुल के आ जाएगा दोस्तों। अभी साइट थोड़ी स्लो है दोस्तों, अभी ओपन हो जाएगी। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो हमारा करंट इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पे शो हो जाएगी, और यहाँ पे फील्ड नेम में आप देख सकते हैं क्या क्या इन्फॉर्मेशन दी हुई है। और सेलेक्ट में यहाँ पे मान लिया एड्रेस अपडेट करना है तो यहाँ पे हमें सेलेक्ट कर लेना है। प्रॉपर्टी कैटेगरी जैसे रेजिडेंशियल है या कमर्शियल है, अगर उसमें कुछ चेंज करना है, करेक्शन करनी है तो यहाँ पे सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे टिक कर लेना है। यानी कि जो भी कॉलम आपके सामने दिखाई दे रहा है अगर उनमें करेक्शन है तो यहाँ से हमें सेलेक्ट कर लेना। तो सबसे पहले मैं एड्रेस भी चेंज करूँ, यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे प्लॉट की लंबाई और चौड़ाई है, अगर उसमें करेक्शन करनी है वो यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद प्लॉट का एरिया कितना है, अगर वहाँ पे गलत फील हो रखा है तो यहाँ पे हमें प्लॉट का एरिया भी चूज़ कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे नीचे काफ़ी सारी डिटेल दी है दोस्तों, आप वन बाय वन देख सकते हैं। जैसे वाटर कनेक्शन, वाटर कनेक्शन का number, water meter, approved water connection, electricity connection, electri electricity connection number, तो काफ़ी सारी डिटेल दी है। जो भी आपको करेक्ट करनी है वो आप यहाँ से चूज़ कर लेना है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद यहाँ से स्क्रॉल डाउन करके मैं सारे की सारी डिटेल एक बार आपको दिखा देता हूँ। और उसके बाद अगर मालिक का नेम में अगर कोई गलती है तो यहाँ पे ओनर नेम शो हो जाएगा, यहाँ पे हमें सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो अभी मैं प्लॉट का एरिया और यहाँ पे ओनर नेम, एड्रेस ये अपडेट करके दिखा रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। उसके बाद हमें नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट करते हैं हमारे सामने देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो करंट डिटेल है, जो पुरानी डिटेल है वो यहाँ पे शो हो जाएगी। जो प्लॉट का साइज़ है, लंबाई है, वाटर कनेक्शन नंबर, जो ओल्ड डिटेल फिल है वो आ जाएंगी। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एडिट इन्फॉर्मेशन, अब हमें जो करेक्ट हमारा प्लॉट का साइज़ है वो हमें यहाँ पे साइज़ एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे हमारे प्लॉट की चौड़ाई कितनी है वो चौड़ाई यहाँ पे एंटर कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे अगर वाटर कनेक्शन नंबर है तो यहाँ पे फिल कर लेंगे। इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन नंबर है तो वो यहाँ पे भर लेंगे। यहाँ पे हमें अपना एड्रेस यानी कि जो हाउस नंबर है वो यहाँ पे टाइप करेंगे। उसके बाद लैंडमार्क, जो भी हमारा एरिया जिस भी नज़दीकी लैंडमार्क है वो दोस्तों यहाँ पे फिल कर लेना, अपना पूरा एड्रेस टाइप कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे पिन कोड का ऑप्शन है तो अपना पिन कोड फिल कर लेंगे। यहाँ से सारी डिटेल फिल करने के बाद नेक्स्ट वाला ऑप्शन है, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे नेक्स्ट आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों ऊपर ओनर नेम शो हो रहा है, जो पहले ओनर नेम था अभी एडिट करके हमें ओनर नेम क्या टाइप करना वो यहाँ पे करेक्ट कर लेंगे। उसके बाद जेंडर चूज़ करेंगे। जेंडर चूज़ करने के बाद फादर नेम यानी पिता का नाम है यहाँ पे एंटर कर लेना है। उसके बाद ईमेल आईडी, अगर हमारे पास बीपीएल राशन कार्ड है तो यस करेंगे, अगर नहीं है तो नो करेंगे और यहाँ पे ईमेल आईडी फिल कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों दो ऑप्शन है, प्रीवियस, यहाँ से बैक जाके भी अगर कोई डिटेल रह जाती है तो हम प्रीवियस जाके डिटेल ठीक कर सकते हैं, अदरवाइज हमें नेक्स्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए ओल्ड इन्फॉर्मेशन यहाँ पे शो हो जाएंगी और जो न्यू इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे जो आपको अपडेट करना है न्यू वाले ऑप्शन में शो हो जाएंगी। यानी कि जो ओल्ड डिटेल है वो एक लेफ्ट साइड में शो हो रही है और न्यू डिटेल राइट साइड में, ठीक है। तो यहाँ पे सारी की सारी डिटेल, यहाँ पे ओनर डिटेल है, मालिक के नेम में जैसे लास्ट नेम मेंशन नहीं तो यहाँ पे मैंने लास्ट में नेम मेंशन कर दिया है। तो यहाँ पे थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे हमें क्या करना है, डॉक्यूमेंट अटैच करने हैं। यहाँ पे सबसे पहले फैमिली आईडी मांगी है तो फैमिली आईडी हमें यहाँ पे अपलोड कर देनी है, चाहे आप पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड अपलोड करें या जेपीजी फॉर्मेट में। यहाँ पे जिस फोल्डर में सेव किए वहाँ से फोल्डर ओपन करके यहाँ पे अटैच कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे अपलोड हो जाएगी। यहाँ पे देखिए एड्रेस प्रूफ में इलेक्ट्रिसिटी बिल, वाटर बिल, जो भी आप अपलोड करना चाहें इनमें से वो अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने एक फॉर्मेट बनाया हुआ पूरा मर्ज करके, तो यहाँ पे मैं अपलोड कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे रजिस्ट्री दी हुई है, अगर हमारे प्लॉट की रजिस्ट्री है तो दोस्तों यहाँ पे अपने प्लॉट की रजिस्ट्री है पीडीएफ बना के यहाँ पे अपलोड कर देना है। यानी कि अगर जिस भी प्रकार की हमें करेक्शन करनी है दोस्तों उसका हमें पुख्ता सबूत देना पड़ेगा ताकि हमारी जो भी गलतियाँ वो करेक्ट हो सके। तो यहाँ पे मैं रजिस्ट्री अपलोड कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे बिजली का बिल है तो बिजली का बिल भी अपलोड कर देना है। यहाँ पे देखिए water bill, rebate proof, old tax bill, वो अगर वो डिटेल भी है तो वो भी हम फिल कर सकते हैं, यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, सॉरी। उसके बाद यहाँ पे आईडी प्रूफ है, जैसे driving licence, PAN card, vote card, passport, voter identity, ration card, bank passbook, इनमें से कोई भी आईडी आप यहाँ पे अपलोड कर देंगे। तो सबसे पहले आईडी चूज़ कर लेनी है और उसके बाद यहाँ पे आईडी का नंबर है वो टाइप कर देना है। आईडी का नंबर टाइप करने के बाद हमें यहाँ पे वो आईडी है अपलोड करनी है। यहाँ तो अपलोड आईडी प्रूफ पे ऐड फाइल वाला ऑप्शन शो हो रहा है, ऐड फाइल पे क्लिक करना है। यहाँ पे हमें जहाँ पे भी आईडी सेव की हो आईडी यहाँ से चूज़ करके अपलोड कर देंगे, तो यहाँ पे हमारी आईडी है वो अपलोड हो जाएगी। अब यहाँ पे डिक्लेरेशन दिया हुआ है, तो अब हमें क्या करना है, डिक्लेरेशन पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
सबमिट करते ही जो हमारा ऑब्जेक्शन है वो सक्सेसफुली रेज हो जाएगा, यानी कि जो भी हमारी प्रॉपर्टी आईडी में गलती है तो यहाँ पे हमने सारे डॉक्यूमेंट प्रूफ अपलोड कर दिए हैं, तो यहाँ पे सक्सेसफुली ऑब्जेक्शन रेज हो जाएगा। तो कुछ समय बाद हम जैसे चेक करेंगे तो हमारा जो ऑब्जेक्शन लगाया था, मान लिया प्लॉट का साइज़ है या नेम है, वो ठीक हो जाएंगे। तो बैक होम पेज पे आएंगे, यहाँ पे जैसे डिस्ट्रिक्ट चूज़ कर लेना है और उसके बाद अपने नगर पालिका चूज़ कर लेंगे। नगर पालिका चूज़ करने के बाद व्यू लिस्टिंग और उसके बाद अपनी प्रॉपर्टी आईडी नंबर यहाँ पे एंटर करके हम यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि हमारा एड्रेस या फिर जो भी प्लॉट का साइज़ है, जो भी हमने करेक्शन किया वो अपडेट हुई है या नहीं, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे शो हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से आप ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। अब मैं डॉक्यूमेंट बता देता हूँ दोस्तों, डॉक्यूमेंट आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले एक बयान हल्फिया देखिए दोस्तों, ये वाला हमें नोटरी से या जो भी आपके नज़दीकी कोर्ट है या फिर कोई टाइपिस्ट बैठता है, नोटरी वाले बैठते हैं, उनसे टाइप करवा लेनी है एप्लीकेशन। जिस भी प्रकार की करेक्शन करवानी है वो एप्लीकेशन टाइप करवाएंगे। और साथ में हमारी जैसे रजिस्ट्री अपलोड करनी है, उसके बाद हमारी आईडी प्रूफ है, जैसे फैमिली आईडी, इलेक्ट्रिसिटी बिल अपलोड करेंगे, वोट कार्ड, आधार कार्ड, इन आईडी में से हम आईडी भी अपलोड करनी है। और इस प्रकार से हम अपनी प्रॉपर्टी आईडी को ठीक कर सकते हैं। और दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी प्रकार की अपडेट मैं आप तक लेकर आता रहता हूँ। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।